श्वेत बटन खुम को उगाने की विधि श्वेत बटन खुम को कमरों में कमपोस्ट अर्थात एक विशेश प्रकार की खाद पर प्लास्टिक के थैलों अत्वा प्लास्टिक की चादरों पर उगाया जाता है बटन मश्रूम को उगाने के लिए ठंडी जलवाय यानि 14-18 डिग्री सेल्सियस तापमान भरपूर नमी तथा स्वच हवा की जरूरत होती है इसलिए इसकी खेती हिमाले की पहाडियों तथा उत्तर भारत के मैदानों में शीत रित्व में काफी प्रचलित हो रही है इस खुम्ब की खेती के चार प्रमुक्चरण हैं बीच तयार करना, खाद बनाना, आवरक मिट्टी तयार करना, फसल प्रबंध एवं कटाई मश्रूम का बीच जिसे प्राय स्पान के नाम से जाना जाता है, भारत में मुख्यत गीहों के दानों पर तयार किया जाता है इसे वैग्यानिक प्रयोगशाला में प्रशिक्षित तक्नीकी सहायकों द्वारा जर्म रहित वातावरण में बनाया जाता है अतह छोटे किसानों को इसे किसी विश्वस्त प्रयोगशाला से प्राप्त करना चाहिए बीच बनाने का कारिय तीन प्रमुक्चरणों में पूरा किया जा सकता है मश्रूम का शुद्ध समवर्धन या प्योर कल्चर तयार करना मास्टर स्पान अर्थात जनक बीच बनाना और व्यवसाइक बीच बनाना शुद्ध समवर्धन तयार करने के लिए सर्वप्रथम एक स्वस्थ मश्रूम को लेकर उसे साफ किया जाता है और उसकी भीतरी उत्तक से एक छोटा सा टुकड़ा माल्ट एक्स्ट्रैक्ट एगर माध्यम पर जर्म रहित सावधानियों के साथ स्थनांत्रित करते हैं इन निवेशित परक्नलियों को 24 से 26 डिग्री सेल्सियस पर उश्मा इत किया जाता है जिसके फल सरूप 10-12 दिनों में ही नली में कवक चाल पहल जाता है जिसका जनक स्पान बनाने के लिए इस्तिमाल किया जा सकता है स्पान बनाने के लिए गेहु के दानों को उबाल कर नर्म कर लिया जाता है अब उन पर मौझूद अत्रिक्त पानी को सुखाने एवं ठंधा करने के लिए किसी साफ सतह पर फैला दिया जाता है अब इन दानों में दो प्रतिशत जिपसम और आधा प्रतिशत कैल्शिम कार्बोनेट मिला जाता है और उन्हें जनक बीच के लिए बोतनों या थैलियों में भर दिया जाता है ततपशात उन्हें 22 पॉंड प्रतिवर्ग इंच दबाव के अंतरगत डेड़ घंटे तक गर्म करके जर्मरहित किया जाता है पॉंड व्हाँ ठंडा होने पर इन बोतलों को मश्रूम के शुद्ध संबर्धन से निवेशित किया जाता है बोतलों का निवेशन जर्म रहित वातावरण में जैसे एक लेमिनार फ्लो बेंच पर करना अनिवारी होता है इन निवेशित बोतलों अत्वा थैलों को 25 डिग्री सेल्सियस पर 12 से 15 दिनों तक पुश्माइद करते हैं ताकि उनमें कवक चाल पूरी तरह फैल जाए अब जनक स्पान तयार है इस जनक स्पान की सहायता से प्लास्टिक के थैलों में वेवसाइक स्पान बनाया जा सकता है वेवसाइक स्पान के निवेशित थैलों को एक निवेशन कक्ष में 25 डिग्री सेल्सियस पर 15 से 20 दिनों तक पुश्माइद करने पर बीज इस्तेमाल के लिए तयार हो जाते हैं पूरी तरह विक्सित बीज सफेद एवं रेशेदार देखता है और उसमें कोई भी काला या रंगीन धबा नहीं होता है बटन खुम के लिए खाद तयार करना बटन खुम के लिए खाद का निर्माण विभिन्न प्रकार के जैविक एवं और जैविक पदार्थों जैसे गेहूं या धान का भूसा मुर्गी की खाद, यूरिया, कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, चोकर, मूरेट औफ पोटाश, जिपसम तथा SSP से किया जाता है खाद निर्माण की दो विध्यां प्रचलित हैं, लंबी विधी और छोटी विधी लंबी विधी से खाद पूरी तरह खुली जगे में बनाई जाती है और इसमें 24 से 28 दिन लगते हैं भारत में लंबी विधी से खाद बनाने का एक प्रचलित फार्मूला यहां दिखाया गया है गेहूं या धान का भूसा एक टन, कैल्शियम अमोनियम नाइटरेट 30 किलो, यूरिया 10 किलो, सुपरफासपेट 10 किलो, मिूरेट अफ पोटाश 10 किलो, चोकर 50 किलो और जिप्सम 40 से 50 किलो सबसे पहले गेहूं के भूसे को फैला देते हैं और दो दिनों तक भिगोते हैं इस क्रिया से भूसा एक समान गीला हो जाता है गीले भूसे का ठहेर बनाने से एक दिन पहले कैन, यूरिया, SSP, MOP तथा चोकर को गीला कर एक मिश्णर बना लेते हैं और उसे गीली बोरी से ढख देते हैं ताकि उसमें से अमोनिया गैस बाहर ना निकले रात भर में सभी अजयविक खाद घुल कर चोकर द्वारा सोख ख्रिये जाते हैं अगले दिन इस मिश्णर को गीले भूसे में मिला दिया जाता है अब फट्टों की सहायता से देड़ मीटर उचा और देड़ मीटर चोड़ा धेर बना लिया जाता है इस धेर को रोजाना पानी छड़क कर पांच दिन तक गीला रखा जाता है जिसके फल सुरूप इसमें सुक्ष्म जीवियों द्वारा किडवन की प्रक्रिया तेज हो जाती है ततपहशात धेर को बार-बार पल्टाई दे कर नया धेर बनाया जाता है ताकि धेर के भीतर वायवी परिस्थितियां बनी रहें ये पल्टाई छठें, दसवें, तेरहवें, सुलहवें, उननिसवें, बाइसवें और पच्चिसवें दिन की जाती है धेर के भीतर तापमान शुरू में बाहर के तापमान के बराबर रहता है परन्तु धीरे-धीरे बढ़कर तीसरे दिन तक 65-70 डिग्री सेल्सियस हो जाता है तीसरी पल्टाई के दौरान भूसे में जिपसम मिलाते हैं सात्वी पल्टाई के बाद भूसे में अमोनिया की उपस्तिती की जाँच करते हैं और अमोनिया मुक्त होने पर धेर को तोड़ कर ठंडी खाद में विजाई कर देते हैं अच्छे तरह बनाई गई खाद 68-72 प्रतिशत नमियुक्त, 7.2-7.8 pH, गहरा भूरा रंग, चिपचपाहट रहित, मीठी महक वाली और बिमारी एवं किटाण रहित होनी चाहिए छोटी विधी से खाद केवल 16-18 दिनों में तयार हो जाती है इसके दो चरण होते हैं, बाहरी चरण और भीतरी चरण इस विधी को प्राय बड़े उत्पादे की प्रयोग में लाते हैं इसके लिए पैस्चुराइजेशन चेमबर ब्लोवर या पंखा तथा बॉयलर की आवशक्ता होती है चोटी विधी की खाद के लिए भारत में प्रचलित एक फार्मूला गिहूं का भूसा एक टन, मुर्गी की खाद चार सो किलो, यूरिया साड़े चोधा किलो, चोकर बाहतर किलो, जिपसम तीस किलो बाहरी चरण में गिहूं के भूसे को अच्छी तरह गीला कर लेते हैं बाद में उसमें मुर्गी की खाद एवं चोकर मिला कर एक पचास से साट सेंटीमीटर मोटी परत बना देते हैं जिसके फल सरूप उसमें किणवन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है दो दिन बाद इस धेरी की पल्टाई कर देते हैं और आविशक्ता नुसार पानी छुड़क कर दुबारा बना देते हैं अगले दो दिनों के बाद यूरिया डाल कर एक सघन उची वायवीय धेर बना देते हैं तत पश्यात इस धेर की नियमीत पल्टाई की जाती है जैसा यहां दिखाया गया है तीसरी पल्टाई के समय जिपसम डाला जाता है भीतरी चरण के दौरान खाद सामगरी को एक विपुल कक्ष या टनल में भर कर साथ दिनों तक अनुकूलन एवं पास्तुरी करण किया जाता है इसके लिए दर्वाजे तथा रोशन दान बंद कर दिया जाते हैं और पंखा चला दिया जाता है फल स्वरूप पूरे कंपोस्ट का तापमान एक समान 45 डिग्री सेल्सियस पर आ जाता है इसके बाद टनल में भाप डाल कर और रोशन दान खोल कर खाद का तापमान 48 से 52 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाया जाता है और अगले दो दिन तक खाद का अनुकूलन किया जाता है ततपश्यात तापमान 69 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ा कर 6 से 8 घंटों तक खाद का पास्तुरी करण किया जाता है अगले दो दिनों तक भरपूर हवा डाल कर तापमान को कम करते हैं जिससे अमोनिया की महक खत्म हो जाती है ततपश्यात बाहर से सुच हवा डाल कर खाद को ठंडी कर विजाई के लाइक बना दिया जाता है पूरी तरह तयार खाद गहरे भूरे रंग की होती है और इसमें पर्याप्त मात्रा में सफेद कवक तंतु दिखाई देते हैं जिन्हें फाइर फैंक्स कहा जाता है अच्छी खाद में 68 से 72 प्रतिशत नमी होती है जिसकी जाच मुठी में दबा कर की जा सकती है तयार खाद को बक्सों में धैलों में या क्यारियों में भर दिया जाता है और प्रतिक्विंटल खाद में 500 ग्राम स्पान डाल कर इसकी विजाई कर दिया जाती है और उन्हें स्पान विस्तार कक्ष में 25 डिग्री सेल्सियस तापमान पर रख दिया जाता है क्यारियों में खाद का तापमान 25 डिग्री सेल्शियस के आजपास रखने से खाद में 12 से 14 दिनों में कवक जाल का फैलाव पूरा हो जाता है और खाद में सफे दिया जाती है अब इन थैलों में आवरक मिट्टी डाल सकते है आवरक मिट्टी तयार करने की विधि आवरक मिट्टी बागान की मिट्टी तथा सड़ी हुई गोबर की खाद को बराबर मात्रा में मिला कर बनाई जा सकती है इस मिश्रण को फार्मेलीन अत्वा भाप से उपचारित कर जर्म रहित किया जाता है फार्मेलीन उपचार के लिए चार प्रतिशत फार्मेलीन का घोल का छड़काओ कर केसिंग मिट्टी को प्लास्टिक की चादर से लगभग एक सबताह के लिए ढग देते हैं इस मिश्रण का प्यच साथ से साड़े साथ के बीच होना चाहिए अन्यथा चाक पाउडर या जिबसम डाल कर इसका प्यच स्थिर किया जा सकता है क्यारी में स्पान व्रिध्धि पूर्ण होने पर फलन पैदा करने के लिए आवरक मिट्टी डालना आवश्यक होता है इसके लिए क्यारी की सतह को बराबर कर लिया जाता है और एक लकड़ी के मापक की सहायता से चार से पांच सेंटीमीटर मोटी आवरण मिट्टी की एक समान परत डाल दी जाती है आवरित थैलों को फसल कक्षों में एक चौक्ठे पर रख कर नियमित रूप से पानी का छड़काव किया जाता है कमरे का तापमान 25 डिग्री सेल्सियस एवं आर्दरता 90 प्रतिशत के आसपास रखे जाती है जिसके फल सरूप कवक जाल आवरण परत में फैलने लगता है साथ दिनों में कवक जाल आवरण परत में पूरी तरह फैल जाता है और तब तापमान को 14 से 18 डिग्री सेल्सियस तक कम करके भरपूर सच हवा डाली जाती है जिससे क्यारियों में फलन प्रारंब हो जाता है साधारणतया आवरण डालने के 10 से 15 दिनों के बाद खुम्ब की कलिकाएं निकलने लगती है जो अगले 3 से 4 दिनों में विक्सित होकर बटन का आकार ले लेती हैं और कटाई के युग्य हो जाती है मश्रूम का फलन 40 से 50 दिनों तक चलता रहता है और 7 से 10 दिनों के अंतराल पर कई फलन चक्रों में पूरा होता है साधारणतया 4 से 5 चक्र ही आर्थिक व्रिष्ट से लागप्रत माने जाते हैं कटाई के उपरांत खुम्बों की छटाई की जाती है और 0.05 प्रतिशत पोटैशियम मेटाबाइस सल्फाइट के घोल में उन्हें धोकर प्लास्टिक के छिद्रयुक थैलियों में भरकर बेचा जाता है